हेलो फ्रेंड आप सबका मेरे यूटूब चाइनल रेश्पी विद करुना पर स्वागत है आज हम आलू टिक्की चाट का रेश्पी सेयर करते हैं जो जटपच असानी से बन जाते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है तो चलिए बनाते हैं चाट बनाने के लिए हम एक कप काबली चना लिए हैं इसको हम अच्छे तरह से धोकर आठ घंटा फुलने के लिए छोड़ दिये थे और इसका सारा पानी निकाल लिए हैं अब हम इसको प्रेशर कुकर में डालते हैं एक कप काबली चना है तो हम इसमें दो कप पानी डालते हैं और एक चमच नमक डालते हैं आधा चमच हल्दी पौडर डालते हैं सबको इसमें इस तरह मिला देते हैं इसका धकन लगा के हम स्लो टू मिलियम आज पर पांच विसिल आने तक कुप करते हैं पांच विसिल आ गया है अब हम गैस अफ करते हैं और कुकर को ठंडा होने देते हैं अब हम इसको खोल के देख लेते हैं अब ये चना अच्छी तरह से गल गया है इसको हलका हलका कलचल से इस तरह चला देते हैं अब हम इसके लिए तरका तयार करते हैं तरका के लिए कराही गरम हो गया है अब हम इसमें एक चमच तेल डालते हैं और इसको थोड़ा गरम होने देते हैं तेल गरम हो गया है अब ह राई चटटने लगा है अब हम इसमें एक मीडियम साइज का प्याज लिये हैं जिसको हम पेष्ट बना लिये हैं अब इसको इसमें डाल कर अब गूझते से प्याज को गोल्डेन होने तक इसी में प्याज गोल्डेन लिये हैं अब हम इसमें एक टमाटर लिया हैं और हरी मिर्च और लसन है इसका हम पेस्ट बना लिये इसको भी इसमें डालकर और धुझते हैं प्याज और टमाटर अच्छी तरह से भुझा गया है अब हम इसमें कुछ मसाला डालते हैं आधा चमच हल्दी पॉडर, आधा चमच धनिया पॉडर, कश्मिरी लाल मिर्च पॉडर डालते हैं और सबको इसमें मिलाते हुए दो मिनट तर भूंजते हैं मसाला अच्छी तरह से भूंजा गया है अब हम इसमें काबली चन्ना डालते हैं और इसको भी इसमें इस तरह मिलाते हैं और साथ में हम एक चमच नमक डालते हैं और सबको इसमें इस तरह मिलाते हुए अब इसको पकाते हैं इस तरह सबको मिला लिये अब हम इसको धखकर 5 मिनट तक slow to medium आज पर पकाते हैं 5 मिनट हो गया है इसको फीर से देख लेते हैं अब मेरा छोला ready हो गया है अब हम इसमे 1 फोर्थ चम्मच गरम मसाला डालते हैं और इसको भी इसमें इस तरह मिलाते हैं और इसको धखकर हम 2 मिनट तक और पकाते हैं ताकि गरम मसाला का फ्लेवर छोला में आ जाए 2 मिनट हो गया है अब मेरा छोला पूरी तरह से ready हो गया है अब हम लास्ट में हम धनिया पत्ता डालते हैं और इसको भी इसमें इस तरह मिलाते हैं अब हम gas off करते हैं बनाने के लिए हम चार boil किया हुआ आलू लिये हैं अब हम इसको कद्दू कस कर लेते हैं आलू को कद्दू कस कर लिए अब हम इसमें आधा चमच काला नमक और आधा चमच चाट मसाला पॉडर डालते हैं और एक हरी मिर्ज को छोटे छोटे पीस में कट कर लिए इसको भी इसमें डालते हैं और थोरा सा धनिया पता डालते हैं और सबको इसमें इस तरह मिलाते हैं सबको इसमें इस तरह मिला लिए अब हम इसमें बाइंडिंग के लिए एक चमच कॉन फ्लॉर लेते हैं और इसको इसमें डालते हैं और इसको भी इसमें इस तरह मिलाते हैं इस तरह सबको मिला लिए अब हम इसको छोटे छोटे टिक्की के तरह बनाते हैं इस तरह टिक्की बना लिए अब हम इसको सेलो फ्राई करते हैं शेलो फ्राई करने के लिए हम नॉन्स्टिक तावा रखे हैं अब इसके उपर थोरा सा तेल से ग्रीस कर देते हैं इस तरह तेल से ग्रीस कर दिये अब हम एक केक करकर टिक्की को रखते हैं इस तरह टिक्की को तावा पर रख दिये अब इसको दो मिनट तक इसी तरह सिखने देते हैं दो मिनट हो गया है अब इसको पलट देते हैं ये एक साई से थोड़ा सिख गया है इस तरह सबको पलट दिये अब इसको उलट पुलट कर एकदम गोल्डेन होने तक सेखते हैं अब तिक्की चारो तरब से गोल्डेन हो गया है अब हम गैस आफ करते हैं और तिक्की चाट बनाते हैं चाट बनाने के लिए सबसे पहले हम पलेट पर तिक्की रखते हैं और इसके उपर छोला डालते हैं और छोला के उपर फेटा हुआ दही डालते हैं और दही के उपर इमली का पानी डालते है प्याज डालते है तमाटर डालते है काला नमक डालते है चाट मसाला डालते है या पत्ता डालते है हरी मिर्च डालते है कस्मिरी लाल मिर्च पॉडर डालते हैं, सेओ डालते हैं, दही डालते हैं, और थोरा प्याज डालते हैं, थोरा काला नमक चाट मसाला डालते हैं, और थोरा सा धनिया डालते हैं, मेरा टिक्की चाट रेडी हो गया है, इसका टेक्चर देखिए कितना खुबसुरत है, और खाने में भी बहुत टेस्टी है, आप एक बार मेरे तरीका से टिक्की चाट बनाईएगा, आप बाहर जाना भूल जाईएगा, ये रेश्वी आप लोगो कैसा लगा, कॉमेंस बक्स में लीक कर जरूर बताईएगा, और मेरे वीडियो को लाइक सेयर करिये, और चैनल को सब्सक्राइब करिये, प्लीज